CFA पर आपने बहुत सारे सवाल पूछे हमारे प्रीवियस वीडियो पे, 100 से भी ज्यादा क्वेश्चंस आए हैं, तो आज के वीडियो में हमने उन सारे क्वेश्चंस को कंडेंस किया है ताकि आपके सारे सवाल आंसर हो सके। वीडियो एंड तक देखना बहुत ज्यादा वैल्यूएबल होने वाला है। एनीवे, मेन जो सवाल हमसे आया था वो था कि कोचिंग आपने की या नहीं। देखिए, कोचिंग और रिकॉर्डेड लेक्चर्स में फर्क होता है। I went for recorded lectures. अब बहुत सारे लोग होते हैं जिनको ये जमता है, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिन्हें लाइव क्लास का एक्सपीरियंस पसंद आता है, तो ऐसे जो सारे लोग हैं वो कोचिंग के लिए जा सकते हैं। लेकिन अब प्रॉब्लम ये होती है कि लाइव क्लासेस जो होते हैं वो एक फिक्स टाइम पर होते हैं एंड बहुत से लोग जो CFA कर रहे हैं वो अपने कॉलेज या फिर अपने जॉब के साथ ये चीज करते हैं, तो इसीलिए कई बार ये होता है कि जो फिक्स टाइम वाला सीन होता है वो बहुत से लोगों को प्रेफरेबल नहीं लगता, तो वो रिकॉर्डेड लेक्चर्स वाले रूट से जाते हैं। I also went through this route. इसके बाद सवाल यह है कि मार्क मेल्ड्रम नाम के इस प्रोवाइडर के रिकॉर्डेड लेक्चर्स हम यूज कर सकते हैं या नहीं। डेफिनेटली कर सकते हो यार, मैंने भी उन्हीं के किए थे। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी प्रॉब्लम है, मार्क मेल्ड्रम जो है वो एक कनेडियन सब्सक्रिप्शन प्रोवाइडर है, तो इसीलिए जो सारी एग्जाम्पल्स यूज करते हैं, जो सारी चीजें आपको सिखाते हैं, वो मेनली यूएस और कनाडा बेस्ड होती है। उसी के साथ he is a Canadian national, he is not going to give you examples in Hindi. Mainly जो आपको सारी चीजें सिखाएंगे वो इंग्लिश में सिखाएंगे। तो अगर आपको एक और भी लोकल और पर्सनलाइज्ड एक्सपीरियंस चाहिए तो he might not be the best provider for you. Again, ये चीज मैं आपको बोल रहा हूं इंडियन कॉन्टेक्स्ट में, बिकॉज यहाँ पे जो सारी एग्जाम्पल्स आप सीखेंगे, अकाउंटिंग मैकेनिज्म सीखेंगे, वो इंडिया फोकस तो नहीं होने वाली है। लेकिन at the same time it's still a great provider to have, because CFA जो है वो मेनली दो अकाउंटिंग सिस्टम्स पर चलता है, that is number one US GAAP और दूसरा है आईएफआरएस। भारत में जो हम यूज करते हैं इसे इंडियन अकाउंटिंग सिस्टम कहते हैं। अब ऐसा बिल्कुल नहीं है कि ये सारे बहुत ज्यादा अलग है, बस माइनर डिफरेंसेस होते हैं। अगर आपको एक अकाउंटिंग सिस्टम बहुत अच्छे से समझ आता है तो आप दूसरे अकाउंटिंग सिस्टम को भी विदाउट मच एफर्ट समझ सकते हो। तो अगर आप पूरी तरह से इंग्लिश में लेक्चर्स से सहमत हैं तो Mark Meldrum is a good provider. उसके अलावा इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में देखें तो I don't think recorded lectures provide करने वाले ज्यादा प्रोवाइडर्स भारत में अभी भी हैं। इंडिया में कोचिंग का सिस्टम ज्यादा प्रोमिनेंट है, तो अगर आप चाहते हैं तो आप उस रूट से भी जा सकते हैं। नेक्स्ट मेजर सवाल ये था कि भाई कॉन्सेप्ट्स रिटेन कैसे करें। आपने बताया कि CFA में 10 अलग सब्जेक्ट्स होते हैं, इतने सारे कॉन्सेप्ट्स होते हैं, तो ये सब याद कैसे रखने हैं। देखिए, अगर आपको ऑनेस्टली बताऊं तो CFA में याद रखने लायक ज्यादा चीजें नहीं है other than the formula. Mainly यहाँ पे आपको कॉन्सेप्ट को अच्छी तरह से समझना है और आपके याद रखने का चैलेंज वहीं पर खत्म हो जाएगा। अगर आपको पता है कि एक स्पेसिफिक सिचुएशन में कैसे टाइप की स्ट्रेटेजी यूज करनी है या फिर एक स्पेसिफिक टाइप का क्लाइंट किस डेरिवेटिव के लिए परफेक्टली सूटेड है, तो जाके आपकी CFA की जर्नी काफी ज्यादा सिंपल होगी। और ये चीजें आपको तब आएंगी जब नंबर वन आप सारी चीजें समझ के पढ़ रहे हो, and number two the most underrated piece of advice जो मैंने अपने प्रीवियस CFA के वीडियोस में भी बताई है, दैट इज आपकी इंग्लिश अच्छी है। देखिए, CFA जो करिकुलम है वो और किसी लैंग्वेज में ऑफर नहीं होता, पूरी तरह इंग्लिश में ही दिया जाता है। तो अगर आपकी इंग्लिश समझने की स्किल इतनी अच्छी नहीं है तो it's better that you first work on that. और पूरी बात ध्यान से सुनना, ये इसलिए है क्योंकि CFA में लेवल 2 के बाद विनियट सपोर्टेड क्वेश्चंस होते हैं, यानी कि आपको एक सिचुएशन दी होती है एक पैराग्राफ के थ्रू और इसके बेसिस पर आपने सवाल आंसर करना है। तो आप जितने अच्छे तरीके से चीजें समझ सकते हो और उन्हें लिंक कर सकते हो, आपके याद रखने का प्रॉब्लम लेवल 1 के बाद खत्म हो जाएगा। ये इसलिए क्योंकि लेवल 1 में रूल्स बेस्ड चीजें ज्यादा है, ये आपका पहला इंट्रोडक्शन होता है टू द CFA प्रोग्राम, तो जो याद रखने वाला चैलेंज है ये मैक्सिमम मेरे हिसाब से लेवल 1 पर ही होता है। लेकिन जैसे ही आप लेवल 1 पार कर देते हो, अंडरस्टैंडिंग का गेम कॉम्प्लेक्स हो जाता है और बढ़ जाता है। रही बात चीजों को लिंक करने की और रिटेन करने की, इसका एक ही सोल्यूशन है, that is practice, practice and practice. At the end of my CFA level 3 preparation में विनियट की पहली दो लाइन पढ़ के ही समझ जाता था ये कैसे टाइप का क्वेश्चन होने वाला है। विनियट में दिए गए सिचुएशन को देखकर ही मुझे समझ जाता था कि अब क्या होने वाला है। और ये चीज बिल्कुल भी रातों रात नहीं हुई, ये बहुत ज्यादा मेहनत करने के बाद, पढ़ाई करने के बाद, वही सेम चीज 10 बार रिपीट करने के बाद जाके हुई। नेक्स्ट सबसे बड़ा क्वेश्चन ये था कि स्टडी मटेरियल यार आपने कौन सा यूज किया। देखिए, आपने पहले समझना है कि स्टडी मटेरियल दो टाइप का होता है। नंबर 1 जो CFA institute खुद प्रोवाइड करता है एंड नंबर 2 जो CFA institute के अप्रूव्ड प्रेप प्रोवाइडर्स प्रोवाइड करते हैं। ये अप्रूव्ड प्रेप प्रोवाइडर्स कुछ ऐसी कंपनी होती है जिनको CFA institute ने अप्रूव किया होता है टू गिव आउट मटेरियल जिससे आप पढ़ाई कर सकते हैं। लेकिन इसका यह मतलब नहीं होता कि CFA institute गारंटी लेता है कि ये सारे इंस्टीट्यूशंस अच्छे हैं और आप इनके पास से पढ़ाई कर सकते हो। ये इंस्टीट्यूट्स काफी अलग होते हैं, इनकी भी अपनी क्वालिटी होती है, अलग अलग स्टैंडर्ड्स होते हैं, तो आपने इनमें रिसर्च करके अच्छा इंस्टीट्यूट पिक करना है। इन इंस्टीट्यूशंस का काम काफी सिंपल होता है, ये आपको या तो रिकॉर्डेड लेक्चर्स प्रोवाइड करेंगे, या फिर मॉक टेस्ट प्रोवाइड करेंगे, या फिर नोट्स बना के देंगे, या फिर सब तीन। जो अभी हमने मार्क मेल्ड्रम की बात की वो एक अप्रूव्ड प्रेप प्रोवाइडर है, श्वेजर एक अप्रूव्ड प्रेप प्रोवाइडर है, यू वर्ल्ड नाम का एक प्रोवाइडर है एंड सो ऑन। अब बात आती है कि मैंने कौन सी यूज की, आपको विस्तार से बताता हूं। सबसे पहला नोट्स के लिए मैंने श्वेजर यूज किया। श्वेजर के नोट्स अगर आप उनके वेबसाइट से खरीदते हो तो बहुत महंगे आते हैं, लेकिन अमेजॉन पे इनकी जो किताबें होती हैं वो 2 से 3 हजार रुपए में मिल जाती हैं। इनके सारे नोट्स होते हैं जो आपको CFA का मटेरियल शॉर्ट में समझाते हैं। ये मैंने यूज किया था लेवल 1 से लेके लेवल 3 तक। एज फॉर लेवल 3 मैंने ये तो यूज किया ही था, लेकिन जो सारे डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट्स होते हैं उसके लिए CFA का मटेरियल यूज किया था। CFA का मटेरियल नंबर 1 आपको वेबसाइट पर मिल जाएगा after you register for the exam in PDF format, या फिर आपको CFA के बुक्स भी अमेजॉन पे मिलते हैं वंस अगेन 2 से 3 हजार रुपए के लिए for each level. Once again short में बताता हूँ, रिकॉर्डेड लेक्चर्स मैंने देखे मार्क मेल्ड्रम के, मॉक टेस्ट भी उनके सॉल्व किए थे, श्वेजर के नोट्स लिए थे, उसमें जो मॉक टेस्ट आते हैं वो भी सॉल्व किए थे, और सिर्फ लेवल 3 के लिए CFA के जो सारे नोट्स थे वो भी पढ़े थे सिर्फ डिफिकल्ट कॉन्सेप्ट्स के लिए। फिर ये जो नेक्स्ट सवाल था ये तो मैक्सिमम आया था, वो है कि अगर कोई बंदा है जिसका नॉन कॉमर्स बैकग्राउंड है वो CFA के लिए रजिस्टर कर सकता है या नहीं। डेफिनेटली कर सकता है, लेकिन आपको सारी टर्म्स के साथ कैचअप करने में थोड़ी दिक्कत होगी, इसीलिए it's best that you first do a क्रैश कोर्स। क्रैश कोर्स तो यार फाइनेंस में बहुत सारे ऑनलाइन कोर्सेज आते हैं, कोई भी कर लेना। एंड एज एन एक्सरसाइज आप CFA की वेबसाइट पर इनकी रेडीनेस असेसमेंट ले सकते हैं, जिससे आपको एक आइडिया मिलेगा कि मुझे CFA का जो करिकुलम है वो कितना ज्यादा समझ आ रहा है। ये रेडीनेस एग्जाम बेसिकली 10 से 15 क्वेश्चंस होते हैं जो आपने आंसर करने हैं और आपको तुरंत उसका रिजल्ट भी मिल जाता है और ये पूरी तरह से फ्री होता है। एक और सवाल जो बहुत ज्यादा आया था वो है कि क्या मैं CFA की पढ़ाई एमबीए, सीए या फिर एक फुल टाइम जॉब के साथ मैनेज कर सकता हूँ। देखिए एमबीए और सीए की तो मैं पर्सनल एक्सपीरियंस से नहीं बता सकता बिकॉज मैंने ये प्रोग्राम्स नहीं किए, लेकिन बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्होंने एमबीए और सीए के साथ CFA भी किया है and they have been successful. रही बात फुल टाइम जॉब के साथ, ये भी डिपेंड करता है कि आपका जॉब कैसा है, आप CFA को कितना टाइम दे पा रहे हैं, आपका एम्प्लॉयर सपोर्टिव है या नहीं। मेरी केस में मैं एक क्रिएटर और एक फ्रीलांसर हूं, इसी की वजह से मेरे पास जो कंट्रोल था अपने टाइम पर वो रिलेटिवली थोड़ा ज्यादा था, तो मैं दोनों चीजें साइड बाय साइड कर पाया। नेक्स्ट बात आती है स्कॉलरशिप की। भाई मैं स्कॉलरशिप के लिए कैसे अप्लाई करूं? टेंशन मत लेना, इसके लिए वीडियो ऑलरेडी बना दिया है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल दिया, जाके वो देख लो। और एक और सवाल ये था कि क्या मेरी कंपनी मेरे CFA की फीस भर सकती है? द आंसर इज यस, भर सकती है। आपने सिर्फ कंपनी को रिक्वेस्ट करना है और उनसे बताना है कि अगर मैं CFA बन जाऊं तो तुम्हारे लिए क्यों फायदा होगा। ऑब्वियसली बात है, अगर आप फाइनेंशियल सर्विसेज कंपनी में काम करते हो तब जाके वो आपको CFA की फीस पे करेंगे। फार्मा कंपनी में है और आप बोल रहे हो कि मुझे स्विच मारना है तो नहीं देने वाले। रही बात फीस की कि अब अपडेटेड 2023 में CFA करने का खर्चा क्यों आता है, ये बताने से पहले दो अजम्पशंस ले लेते हैं। सबसे पहला, आप रजिस्ट्रेशन अर्ली बर्ड विंडो में करते हैं। CFA की एग्जाम अगर अगस्त में होती है तो रजिस्ट्रेशन ऑलमोस्ट 6 महीने पहले ही खुल जाता है और पहले 2 से 3 महीने के लिए अर्ली बर्ड रजिस्ट्रेशन चालू होता है, जहां पे पैसे थोड़े कम होते हैं। अर्ली बर्ड का कॉस्ट आता है $940 पर एग्जाम। दूसरा अजम्पशन ये है कि आप भी भाई की तरह फर्स्ट अटेम्प्ट में हर एक एग्जाम निकाल देते हो। This is because CFA institute आपको री अटेम्प्ट के लिए कोई भी डिस्काउंट नहीं देता। अगर आप एग्जाम रीटेक करते हो तो आपको पूरी रजिस्ट्रेशन फी फिर एक बार देनी पड़ती है। तो इस हिसाब से टोटल खर्चा इतना आता है। आप फर्स्ट टाइम जब CFA की एग्जाम के लिए रजिस्टर करते हो आपको एक वन टाइम एनरोलमेंट फी देनी पड़ती है जो होती है $350 की। उसके बाद पर एग्जाम $940 आप पे करोगे into 3 for all the 3 levels. और उसी के साथ आपको कैलकुलेटर भी लेना पड़ेगा जो CFA की एग्जाम के अंदर अलाउड होता है। इस कैलकुलेटर के अलावा और कोई कैलकुलेटर आप नहीं लेके जा सकते। ये कैलकुलेटर होता है नंबर 1 टेक्सास इंस्ट्रूमेंट्स का BA2 plus और दूसरा HP का 12C। इस कैलकुलेटर की कॉस्ट रफली 3,500 रुपए की आती है। पर लेवल जो आप बुक्स खरीदोगे उसकी कॉस्ट रफली 2 से 3 हजार रुपए की होगी। और अगर आप कोचिंग के लिए जाते हो तो पर लेवल भारत में कोचिंग का कॉस्ट आता है 50 से 60 हजार रुपए अगर आप क्लासेस के लिए जाते हो। और अगर आप रिकॉर्डेड लेक्चर्स लेते हो जैसे मार्क मेल्ड्रम या किसी और प्रोवाइडर के, तो वो 15 से 30 हजार रुपए के बीच में मिलता है। तो ये सारी चीजें अगर हम कंबाइन कर लें तो सिर्फ रजिस्ट्रेशन का कॉस्ट आता है 2.6 लाख रुपीस और ये बाकी सारे मिसलेनियस एक्सपेंसेस को ऐड करने के बाद 3 से 3.5 लाख। अगेन द अजम्पशन इज आप फर्स्ट अटेम्प्ट में हर एक एग्जाम क्लियर करते हो। And honestly in my opinion this is a bit of a good thing. ये जो पर एग्जाम के अटेम्प्ट के लिए आपसे पैसे मांग लेते हैं, इसकी वजह से आप पर एक प्रेशर बिल्ट रहता है कि भैया अगर मैं फेल कर जाऊं तो फिर एक बार मुझे नाइन फोर्टी डॉलर्स पे करने पड़ेंगे एग्जाम लेने के लिए, जो बनता है रफली एट्टी थाउजेंड रुपीज। एनीवे, आखिरी सवाल ये थे कि भैया आपके नोट्स दे दीजिए और आपका स्टडी प्लान रिवील कर दीजिए। सबसे पहला, मैं आपको अपने नोट्स नहीं देने वाला क्योंकि मैंने नोट्स बनाए ही नहीं थे। मैं ऐसा बच्चा कभी नहीं था जो नोट्स बनाकर पढ़ता था। मैं टेक्स्ट बुक से पढ़ता था और उसी में मार्किंग वगैरह कर देता था और फॉर्मूला जो होता था उसे अंडरलाइन करके वहीं से मेमोराइज करता। So I swear to God I literally have no notes. दूसरा एक सवाल कि भाई आपके पुराने बुक से आपका कैलकुलेटर मुझे दे दीजिए, नहीं दे सकता, I am so sorry because I am currently working on something जिससे मैं CFA का जो करिकुलम है ये आपके लिए और आसान कर सकूं। इसी की वजह से इन सारे रिसोर्सेज की जरूरत मुझे आज भी है after passing my exam. So I am so sorry I can not give you those things. रही बात स्टडी प्लान की, ऑब्वियसली मैं इस एक वीडियो में आपको हर एक लेवल का स्टडी प्लान नहीं बता सकता, टाइम कम पड़ जाएगा, लेकिन हर एक लेवल के लिए एक सेपरेट वीडियो आएगी डिटेल में आपको स्टडी प्लान बताते हुए। आई होप इस क्वेश्चन एंड आंसर से आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए। अगर और कोई भी डाउट है तो प्लीज उसे कमेंट्स में डाल दीजिए, मैं वहां पर सॉल्व कर दूंगा। Once again thank you so much for engaging with the previous video. अगर आपके उस वीडियो में कोई भी सवाल आंसर नहीं हो पाए आज के इस वीडियो में तो वंस अगेन प्लीज उसे कमेंट में डाल दीजिए, मैं अपनी लेवल बेस्ट कोशिश करूंगा आंसर करने की। अगर आपको इस वीडियो से कोई भी वैल्यू मिलती है तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। हम बहुत ज्यादा मेहनत करते हैं ऐसे हाई क्वालिटी वीडियोस आप तक पहुंचाने। मैं आपको मिलूंगा अगले वीडियो में। See you next time.